कल्यान पूर्व के गौरी विनायक बिल्डर एंड ड्वलपर्स के संचालक संजय गायकवार को ब्लैक मिल कर पैसे मांगने वाली महिला को कोल से वारी पुलिस ने डेड़ लाख रुपए लेते हुए रंगे हाथों किरफतार कर लिया है फिलहाल महिला को कल्यान कोर्ट में हाजिर किया गया इसे 15 नवंबर तक पुलिस हिरासत में रखने के आदेश नयायाले ने दिये हैं मिली जानकारी के अनुसार 2019 में सुश्मा जावले नामक महिला ने संजय गायकवार से एक फ्लेट खरीदा था उसके बाद से ही ये महिला संजय गायकवार के कारयाले में कई बार आ चुकी थी इस तोरान उसने संजय गायकवार को अपने जाल में फसाने का प्रयास किया पर महिला की चालाकी को समझते ही गायकवार उनसे मिलने में कत्राने लगे अपनी दाल गलती ना देख महिला ने गायकवार को बलातकार के केस में फसाने की धमकी देते हुए उनसे अब तक लाखों रुपए एंठ लिये बताया जा रहा है कि संजय गायकवार ने महिला सुष्मा के खिलाफ बलैक मिल कर पैसे मांगने की शिकायत भी कोल से वाड़ी पुलिस टेशन में एक महीने पहले दर्ज करवाई थी एक बार फिर से सुष्मा ने डेड़ लाख रुपए की मांग गायकवार से की जिसकी जानकारी गायकवार ने पुलिस को दी और पुलिस ने महिला को पैसे लेते हुए रंगे हाथों की रफतार कर लिया महिला को कल्यान कोट में हाजिर किया गया इसे 15 नवंबर तक पुलिस हिरासत में रखने के आदेश कोट ने दिये हैं